आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, हम पढ़ रहे हैं एक पाठ जिसका शीर्षक है दिये जल उठे, और यह पाठ कक्षा नौ की पुस्तक संचयन से लिया गया है और इस पाठ के लेखक मधुकर उपाध्याय जी हैं। इस पाठ का अभी तक हम पहला भाग पढ़ चुके हैं। तो इस पाठ में लेखक ने गांधी जी द्वारा जो नमक कानून तोड़ने की यात्रा के पूर्व की जो तैयारी हुई थी उसके बारे में हमें बताया कि किस प्रकार से हमारे देश के जितने भी महापुरुष थे उन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। साथ ही साथ गांधी जी ही नहीं बल्कि अनेक जो महापुरुष थे जैसे सरदार वल्लभ भाई पटेल, तो उन्होंने किस प्रकार दांडी कूच में सक्रिय भूमिका निभाई हुई है और किस प्रकार से उनके रास्ते में कितनी बाधाएं आई और उन्होंने इन सब की कितनी कि, कि, कैसे कैसे इनके निवारण किए, यही सारा कुछ मधुकर उपाध्याय जी ने हमें इस पाठ में बताया हुआ है। इसीलिए उन्होंने इस पाठ का शीर्षक रखा है दिये जल उठे, कि किस प्रकार से जब हमारे भारत में चारों ओर अंधेरा छाया हुआ था गुलामी का, तो किस प्रकार से कुछ महापुरुषों के कारण हमारे भारत देश को आजादी मिली हुई थी। चलिए अब हम इसका दूसरा भाग पढ़ते हैं। लिखा है, अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की बैठक 21 मार्च को साबरमती के तट पर होने वाली थी। साबरमती जहां पर गांधी जी का आश्रम था, जहां की वो रहते थे। तब अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की जो बैठक थी जो कि इक्कीस मार्च को साबरमती के तट पर होने वाली थी, उसमें जवाहरलाल नेहरू इस बैठक से पहले गांधी जी से मिलना चाहते थे। उन्होंने संदेश भिजवाया जिसके जवाब में गांधी जी ने अपनी रास राष्ट्र में अपनी जनसभा से पहले एक पत्र लिखा और कहा उन तक पहुंचना कठिन है। तो अब जो अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के जो अध्यक्ष थे वह उस वक्त थे जवाहरलाल नेहरू, तो वह इनसे इस बैठक से पहले वह अपने गांधी जी से मिलना चाहते थे, इसीलिए उन्होंने गांधी जी को एक संदेश भी भिजवाया था। लेकिन उस वक्त गांधी जी राष्ट्र में मौजूद थे, इसीलिए गांधी जी ने राष्ट्र में अपनी जनसभा से पहले ही उन्हें एक पत्र लिखा और यह भी बताया कि उन तक पहुंचना बहुत कठिन है। इसलिए उन्होंने आगे लिखा है कि तुमको रा, पूरी रा, एक रात का जागरण करना पड़ेगा। मतलब कि जो जवाहरलाल नेहरू से गांधी जी कहते हैं कि तुम्हें मुझ तक पहुंचने के लिए पूरी एक रात का जागरण करना पड़ेगा, मतलब एक रात भर जागना पड़ेगा। अगर कल रात से पहले वापस लौटना चाहते हो तो इससे बचा भी नहीं जा सकता। मैं उस समय जहां भी रहूंगा संदेशवाहक तुमको वहां तक ले आएगा। इस प्रयाण की कठिनतम घड़ी में तुम मुझसे मिल रहा तुम मुझसे मिल रहे हो। प्रयाण का अर्थ होता है यात्रा। तुमको रात के लगभग दो बजे जाने पर के मछुआरों के कंधे पर बैठकर एक धारा पार करनी पड़ेगी और मैं राष्ट्र के प्रमुख सेवक के लिए भी प्रयाण में जरा भी विराम नहीं दे सकता। लेखक ने यहाँ पर बताया किस प्रकार से जब जो जवाहरलाल नेहरू जी थे, जब वो गांधी जी से मिलना चाहते थे तो गांधी जी ने उन्हें एक संदेश भिजवाया और कहा कि मुझ तक पहुंचना बहुत कठिन है क्योंकि इसके लिए तुम्हें पूरी एक रात को जागना पड़ेगा और मैं जहां भी रहूंगा तो मेरा जो भी संदेश वाहक होगा वो तुम्हें यहाँ तक ले आएगा और इस यात्रा की इस कठिनतम घड़ी में तुम मुझसे मिल रहे हो, इसीलिए तुमको रात के लगभग दो बजे करीब जितने भी जाने पहचाने मछुआरे हैं उनके कंधे पर बैठकर एक धारा पार करनी पड़ेगी, मतलब एक नदी पार करनी पड़ेगी, फिर फिर उसके उसके बाद ही तुम मुझसे मिल पाएगे। लेकिन मैं एक मैं राष्ट्र के प्रमुख सेवक के लिए भी इस यात्रा में जरा भी विराम, विराम का मतलब होता है देरी, कि मैं राष्ट्र के प्रमुख सेवक के लिए भी इस यात्रा में जरा भी विराम नहीं दे सकता। विराम का मतलब होता है वहाँ पर रोकना कि मैं इस यात्रा को वहाँ पर नहीं रोक सकता। वल्लभ भाई की गिरफ्तारी के कारण राष्ट्र में आम लोगों के बीच सरकार के खिलाफ प्रतिक्रिया स्वाभाविक थी। अब सब हमने अपने पिछले भाग में पढ़ा था कि किस प्रकार से जब वल्लभ भाई जी राष्ट्र में जब अपने सत्याग्रह के लिए गए थे तो किस प्रकार से वहाँ पर उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया था। तो वल्लभ भाई की गिरफ्तारी के कारण ही राष्ट्र में जितने भी आम लोग थे तो उनका सरकार के बीच अब वो लोग उनके उनके खिलाफ एक, एक कड़ी प्रतिक्रिया बनाने लगे थे। गांधी जी की जनसभा से पहले ही गाँव के सभी पुश्तैनी मुखिया और पटेल उन्हें अपना इस्तीफा सौंप गए थे। लेखक ने बताया किस प्रकार से जो गांधी जी की जो जनसभा होनी थी, जिसमें वो सारे जनसाधारण को संबोधित करने वाले थे तो उससे पहले ही गाँव के जितने भी पुश्तैनी मुखिया हुआ करते थे और जितने भी वहाँ के बड़े लोग थे, जितने भी पटेल थे, उन सबने अपना इस्तीफा वहाँ पर दे दिया था, क्योंकि वो सरकार की इस प्रतिक्रिया के खिलाफ हो गए थे। गांधी ने दांडी को शुरू होने से पहले ही यह निश्चय कर लिया था कि वह अपनी यात्रा ब्रिटिश आधिपत्य वाले भूभाग से ही करेंगे। आधिपत्य मतलब जहाँ पर ब्रिटिश का अधिकार है। तो गांधी जी ने अपनी यात्रा शुरू करने से पहले ही यह निर्णय ले लिया था कि वह अपनी यात्रा की शुभारंभ मतलब यात्रा की शुरुआत जो ब्रिटिश सरकार के जो अधीन जो भूभाग आ रहा है तो उसी से ही वह करेंगे। किसी राजघराने के इलाके में नहीं जाएँगे, लेकिन इस यात्रा में उन्हें थोड़ी देर के लिए ही बड़ौदा रियासत से गुजरना पड़ेगा। लेखक कह रहे हैं कि गांधी जी ने किस प्रकार से इतने कड़े नियम बनाए थे, कड़ा अनुशासन रखा था कि जब वह अपनी यात्रा का आरंभ वह ब्रिटिश आधिपत्य में जो भूभाग होगा उसी ज़मीन से करेंगे और किसी राजघराने के इलाके में ही नहीं जाएँगे, लेकिन या, इस यात्रा में उन्हें थोड़ी देर के लिए बड़ौदा रियासत से गुजरना। ऐसा ना करने पर यात्रा करीब 20 किलोमीटर लंबी हो जाती और इसका असर यात्रा कार्यक्रम पर पड़ता। अब चूँकि गांधी जी ने जो नियम बनाए थे उसके अनुसार जो उनकी यात्रा थी वह किसी राजघराने के इलाके में नहीं जाती, ऐसा उन्होंने निश्चय किया था। लेकिन इस यात्रा के लिए उन्हें उन्होंने थोड़ी देर के लिए बड़ौदा बड़ौदा रियासत से गुजरना पड़ा। इसका कारण यह था कि अगर वो वहाँ से नहीं गुजरते तो उनकी जो यात्रा थी वह करीब बीस किलोमीटर लंबी हो जाती और इसका पूरा असर यात्रा के जो कार्यक्रम था उस पर पड़ता। अब जो सत्याग्रही थे, जितने भी उस आंदोलन में भाग लेने के लिए जा रहे थे, तो सत्याग्रही गाजे गाजे बाजे के साथ उस राष्ट्र में दाखिल हुए थे। वहाँ गांधी जी को एक धर्मशाला में ठहराया गया, जबकि बाकी सत्याग्रही तंबुओं में रुके। लेखक ने बताया कि वहाँ पर गांधी जी जो कि उस इस पूरी यात्रा का दांडी नमक कानून का जो भी ने, वो है वो नेतृत्व कर रहे थे, इसीलिए उन्हें वहाँ पर एक धर्मशाला में रोका गया और उनके साथ जितने भी सत्याग्रही थे वहाँ उन्हें तंबुओं में उन्हें रुकाया गया। राष्ट्र की आबादी करीब तीन हज़ार थी, लेकिन उनकी जनसभा में बीस हज़ार से ज़्यादा लोग थे। अब चूँकि उस वक्त जब गांधी जी की जो जो स्वतंत्रता की जो लहर थी वह हमारे पूरे देश में लहर वो उसकी जागृत हो गई थी, इसीलिए हमारे भारत के कोने कोने से लोग उस जनसभा में शामिल होने के लिए आए थे। अब भले ही राष्ट्र की आबादी तीन हज़ार थी, लेकिन उनकी जनसभा में करीब बीस हज़ार से ज़्यादा लोग हर कोने से, भारत के हर कोने से लोग आए हुए थे।
अपने भाषण में गांधी ने पटेल की गिरफ्तारी का ज़िक्र करते हुए कहा, सरदार को यह सजा आपकी सेवा के पुरस्कार के रूप में ही मिली है। मतलब लेखक ने हमें यहाँ बताया कि किस प्रकार से जो गांधी जी और सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, वो, वो कितने बड़े महापुरुष हुआ करते थे कि उन, उन्हें इस यात्रा भारत को स्वतंत्रता दिलाने के लिए उन्हें उन्हें कितनी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, लेकिन उन्होंने उन्होंने इन कठिनाइयों का सामना हँसते हँसते किया। और जब गांधी जी रास में भाषण दे रहे थे तो उन्होंने उसमें पटेल की गिरफ्तारी का वर्णन करते हुए कहा कि, कि जो सरदार वटल वल्लभ भाई पटेल को जो सजा मिली है वो आपकी सेवा के पुरस्कार के रूप में ही मिली, अर्थात उन्हें यह सजा नहीं मिली है, उन्हें गिरफ़्तार नहीं किया गया, बल्कि हम लोगों के लिए एक पुरस्कार है। उन्होंने सरकारी नौकरियों से इस्तीफे का उल्लेख किया और कहा कि कुछ मुखी और तलाट गंदगी पर मक्खी की तरह चिपके हुए हैं, उन्हें भी आप अपने निजी तुच्छ स्वार्थ भूलकर इस्तीफा दे देना चाहिए। तुच्छ का मतलब होता है शूद्र। तो लेखक ने बताया है कि जो गांधी जी अपने भाषण में कहते हैं कि जितने भी सरकारी पदों पर लोग कार्य कार्यरत हैं, उन्हें अब अपनी अपनी नौकरियों से इस्तीफे देने चाहिए, उन्हें हम सभी को सरकार के अब खिलाफ खड़ा होना चाहिए, एकजुट होना चाहिए। इसीलिए उन्होंने कहा कि कुछ मुखी और तलाठी जो कि गंदगी पर मक्खी की तरह चिपके हुए हैं, उन्हें भी अपने अपने निजी अपने निजी स्वार्थ को भूलकर अब इस सरकार से इस्तीफा दे देना चाहिए। और हमारे भारत की जो स्वतंत्रता की जो आज़ादी हो रही है, जो जितने भी आंदोलन हो रहे हैं, इनमें बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना चाहिए। गांधी जी ने कहा, आप लोग कब तक गाँवों को चूसने में अपना योगदान देते रहेंगे? सरकार ने जो लूट मचा रखी है उसकी ओर से क्या अभी तक आपकी आँखें खुली नहीं है? अब गांधी जी वहाँ उस जनसभा में अपने भाषण में लोगों से सवाल पूछते हैं कि आप तक कब, आप लोग कब तक गाँवों को चूसने में अपना योगदान देते रहेंगे? कि किस प्रकार से उस वक्त जो ब्रिटिश सरकार थी वह किस प्रकार से हमारे गाँव गाँव का हरण करती थी, किस प्रकार से हमारे गाँव के जो लोग थे उनको कितना तकलीफ़ देती थी। इसीलिए उन्होंने कहा है कि आप लोग उनके साथ मिलकर कब तक उन गाँव को चूसने में अपना योगदान देंगे और हमारे जो सरकार ने जो लूट मचा रखी है उसकी ओर क्या, उसकी ओर से क्या अभी तक आपकी आँखें नहीं खुली है? क्या आपको समझ नहीं आ रहा कि किस प्रकार से वो जो लोग हमारे भारत देश पर शासन कर रहे हैं और हमारे गाँव को किस तरह से बर्बाद कर रहे हैं? गांधी ने रास में राजद्रोह की बात पर ज़ोर दिया और कहा कि उनकी गिरफ्तारी अच्छी बात होगी। सरकार को खुली चुनौती देते हुए उन्होंने कहा कि अब फिर बादल घिर आए हैं या कहो सही मौका सामने है। अगर सरकार मुझे गिरफ़्तार करती है तो यह एक अच्छी बात है। मुझे तीन माह की सजा होगी तो सरकार को लज्जा आएगी। राजद्रोही को तो काला पानी, देश निकाला या फांसी की सजा हो सकती है। मुझ जैसे अगर राजद्रोही होना अपना धर्म माने तो उन्हें क्या सजा मिलनी चाहिए? अब लेखक यहाँ पर बता रहे हैं कि गांधी जी ने राज में किस प्रकार से राष्ट्र में जब वो अपना भाषण दे रहे थे तो उस वक्त कहा था कि राजद्रोह राजद्रोह करना चाहिए कि उनकी गिरफ्तारी, अगर राजद्रोह की बात पर ज़ोर देते उन्होंने कहा था कि अगर उनकी जो गिरफ्तारी होती है वह अच्छी बात है। और उन्होंने साथ ही साथ इस, इस भाषण में सरकार को खुली चुनौती देते हुए कहा था कि अब फिर बादल फिर से घिराए हैं, या ये कह सकते हैं हम कि अब सही मौका है।
अगर सरकार इस वक्त मुझे गिरफ्तार कर लेती है तो यह एक बहुत अच्छी बात है। अगर मुझे तीन महीने की सजा होती है तो इस इस सजा से सरकार को भी शर्म आएगी। राजद्रोही को तो काला पानी या देश से निकालने की या फांसी की सजा हो सकती है, लेकिन अगर मुझ जैसे लोग जो कि हमारे हमारे देश के लिए ही, देश के हित के लिए ही कार्य कर रहे हैं, तो मुझ जैसे लोग अगर राजद्रोही होना अपना धर्म माने तो उन्हें हमारी सरकार क्या सर, क्या सजा देगी। अब आगे बताया गया है कि सत्याग्रही शाम छह बजे रात से चले और आठ बजे कानकापुरा पहुंचे। चूंकि वो अपनी दांडी कूच की यात्रा में थे इसलिए वह रात से चले और आठ बजे कनकापुरा में पहुंचे। उस समय लोग यात्रा से कुछ थके हुए थे और कुछ थकान की आशंका से थी कि महानदी कब और कैसे पार करेंगे। अब चूंकि उस वक्त वक्त वो लोग अपने पैदल यात्रा कर रहे थे, अब उनके सामने एक बड़ा बड़ा परेशानी यह थी कि वह इस महानदी को कब और किस तरीके से पार करेंगे और वहां पर जितने भी सत्याग्रही थे वह कुछ कुछ वो थकावट भी महसूस कर रहे थे। नदी के किनारे पहुंचते ही समुद्र की ओर से आने वाली ठंडी बयार ने सत्याग्रहियों का स्वागत किया। बयार का अर्थ होता है हवा। तो अब जब वो लोग नदी के किनारे पहुंचते तो किस प्रकार से समुद्र से जो ठंडी हवाएं आती हैं तो उन्हें ठंडी हवाओं ने जितने भी सत्याग्रही थे तो उनका स्वागत किया। कनकापुरा में 105 साल की एक बूढ़ी महिला ने गांधी के माथे पर तिलक लगाया और कहा, महात्मा जी स्वराज लेकर जल्दी वापस आना। लेखक कह रहे हैं कि किस प्रकार से बड़े बुजुर्ग भी उस आंदोलन में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे थे कि कनकापुरा में जब उनका आंदोलन, उनकी यात्रा पहुंची तो वहां पर 105 साल की एक बूढ़ी महिला ने गांधी जी के माथे पर तिलक लगाया और साथ ही साथ उनको आशीर्वाद दिया कि महात्मा जी, अब चूंकि हम सभी जानते हैं कि गांधी जी को हमारे भारत में महात्मा की उपाधि दी गई है, इसलिए उनसे कहा कि महात्मा जी स्वराज लेकर आप जल्दी वापस आना। गांधी जी ने भी उनसे कहा, मैं स्वराज लिए बिना नहीं लौटूंगा। गांधी की जनसभा का निर्धारित समय आठ बजे था, लेकिन कनकापुरा पहुंचने में देर हुई, उसके कारण एक घंटे के लिए स्थगित कर दिया गया था। अब लेखक बता रहे हैं कि जो गांधी जी के जो जनसभा थी उसका निर्धारित समय तय हुआ था कि वो लोग आठ बजे पहुंच जाएंगे, लेकिन उन्हें कनकापुरा पहुंचने में देर हो गई, इसीलिए एक घंटे के लिए उस सभा को स्थगित कर दिया गया। तो इस पूरे पार्ट में हमने जाना कि किस प्रकार से गांधी जी ने अपने अपने भाषणों में क्या-क्या कहा और किस प्रकार से जितने भी लोग थे वह सरदार वल्लभ भाई पटेल की गिरफ्तारी पर तरह-तरह से लोगों ने प्रतिक्रियाएं दी हुई थी और अब लोग सरकार के खिलाफ बोलने लगे थे। हमारा यह भाग यहीं पर समाप्त होता है। इस भा-, इस पार्ट का अगला भाग हम अपने अगले वीडियो में देखेंगे। धन्यवाद।
Class 6-12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।